हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था upstox में अकाउंट ओपन करने का कंप्लीट प्रोसेस। यदि आपने अकाउंट ओपन कर लिया है तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे upstox app के माध्यम से शेयर कैसे खरीदे जाते हैं और कैसे बेचे जाते हैं, इसका कंप्लीट प्रोसेस हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। दोस्तों यदि आपके पास में कोई भी अभी तक Demat अकाउंट नहीं है तो इंडिया के टॉप लीडिंग ब्रोकर्स का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उनमें से किसी पर भी अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं और आप इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे शेयर कैसे बाय करते हैं और शेयर कैसे सेल करते हैं। तो इसके लिए बने रहेगा इस वीडियो में एंड तक, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, because आपको यहाँ पे इसी तरह के यूनिक कंटेंट हमारे चैनल पे देखने को मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Upstox में share buy और सेल करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में upstox एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हो आपके सामने कुछ इस प्रकार का आपको इंटरफेस है वो नज़र आएगा, जो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पे कुछ शेयर्स की लिस्ट आपको यहाँ पे नजर आएगी। यदि आप इनमें कोई भी शेयर ऐड करना चाहते हैं तो आपको ऊपर में प्लस का जो आइकन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो आप किसी भी शेयर को आप सर्च करके और आप इस लिस्ट में आप है जो ऐड कर सकते हो। जैसे आप किसी भी कंपनी को ऐड करना चाहते हो, जैसे हमने हिंदुस्तान यूनिलीवर को ऐड करना है तो आपको हिंदुस्तान यूनिलीवर सबसे ऊपर में आ गया है। तो यदि आप इसको ऐड करना चाहते हो तो आपको सबसे ऊपर में जो ऐड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे हमने पहले से इसे ऐड कर रखा है, यदि आप इसे रिमूव करना चाहते हैं लिस्ट से तो आप यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो हमने पहले से इसे ऑलरेडी ऐड कर रखा है। इस प्रकार आप किसी भी शेयर को आप है जो इसमें ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन में share buy करने के लिए आपको upstox में अमाउंट ऐड करना होगा, यानी आपको पैसा ऐड करना होगा। इसके लिए आपको सबसे नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जो यहाँ पे आपको फंड्स लिखा हुआ है, तो आपको फंड्स के ऑप्शन पे नीचे नीचे में आपको टैप करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टैप करते हो तो आपके सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं अवेलेबल टू ट्रेड, हमारा बैलेंस अभी जीरो है। हम इसमें सबसे पहले फंड ऐड करेंगे और उसके बाद में हमें जो शेयर इससे कैसे खरीदा जाता है वो आपको बताएंगे और कैसे बेचते हैं ये भी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले जो ऐड फंड का ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आपको सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल रहा है how much would you like to add, यानी आप कितना अमाउंट इसमें ऐड करना चाहते हो, तो आपको यहाँ पे एंटर करना है। सबसे ऊपर वाले में एंटर करने के बाद में आपको यहाँ पे नीचे स्लाइड करोगे तो आपके सामने पेमेंट मेथड आपको यहाँ पे शो किए गए हैं। यहाँ पे आप गूगल पे से भी पैसा ऐड कर सकते हो और आप जो यूपीआई के माध्यम से भी कर सकते हो और आप नेट बैंकिंग के माध्यम से भी पैसा ऐड कर सकते हो। N E F T, R T G S, I M P S किसी भी माध्यम से आप इसमें पैसा ऐड कर सकते हो, ये आपकी चॉइस होगी। उसके बाद में सबसे पहले हम जैसे इसमें एग्जाम्पल के तौर पे हम इसमें सौ रुपये एंटर करेंगे, उसके बाद में हम ऐड करना है। तो एक चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखना होगा, जो भी बैंक अकाउंट आपने इसमें ऐड किया है उसी बैंक अकाउंट से इसमें पेमेंट होगा, दूसरे किसी भी बैंक अकाउंट से आप इसमें पेमेंट ऐड नहीं कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको कंटिन्यू के ऑप्शन पे टैप करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू करोगे, आपने जिस पेमेंट मेथड से पेमेंट करना है, जैसे हम गूगल पे से कर रहे हैं तो हमको डायरेक्टली गूगल पे में रिडायरेक्ट कर देगा। तो हम यहाँ से अपना पेमेंट है वो डायरेक्टली डन कर देते हैं। आप देख सकते हैं हमारा पेमेंट है वो सक्सेसफुली डन हो चुका है, यानी हमने इसमें हंड्रेड रुपये है वो ऐड कर लिया है। तो इसी प्रकार से आपको सबसे पहले इसमें अमाउंट ऐड करना होगा, जो आपको नीचे में फंड्स का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ से आपको अमाउंट ऐड करना है। जैसे ही आपका अमाउंट ऐड हो जाता है, वापस से आपको यहाँ पे जो वॉच लिस्ट का ऑप्शन दिया गया है सबसे नीचे में आपको इस पर क्लिक करना है। अब हम बात करते हैं, यदि आपने रुपया इसमें ऐड कर लिया है तो हमारे को शेयर कैसे खरीदना है। शेयर खरीदने के लिए जिस जो आपको यहाँ पे लिस्ट शो की गई है होम स्क्रीन पे, इनमें से भी आप किसी को भी चूज़ कर सकते हैं। यदि आप अपना शेयर आप यहाँ पे सर्च करना चाहते हैं तो वही आपको यहाँ पे सबसे ऊपर में जो प्लस का आइकन देखने को मिल रहा है, आपको यहाँ पे टैप करना है और जिस भी शेयर को आप बाय करना चाहते हैं उसका नाम आपको यहाँ पे एंटर करना है। जैसे हम किसी एक एग्जाम्पल के तौर पे हम लिखते हैं फेडरल बैंक का हमें share buy करना है, तो हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद में आपके सामने वो स्टॉक है वो आपको स्क्रीन पे शो कर दिया जाएगा। सबसे पहले उसका चार्ट आपको यहाँ पे शो किया जाएगा। यदि आप इसमें और भी बहुत चीज़ें देखना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ओवरव्यू का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसके बाद में न्यूज़ का ऑप्शन देखने को मिलेगा, ऑप्शन चेन का ऑप्शन देखने को मिलेगा और भी आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस नजर आएंगे। आप यहाँ से है जो ज़्यादा कुछ देख सकते हैं। तो हमें इस शेयर को बाय करना है। इससे पहले आप इसमें चार्ट भी देख सकते हैं। यहाँ पे नीचे में आपको यहाँ का ऑप्शन देखने को मिलेगा, वन डे का चार्ट देखना है तो वन डे का देख सकते हैं, फाइव डे का देख सकते हैं, वन मंथ का देख सकते हैं, सिक्स मंथ का आप देख सकते हैं, वन ईयर का देख सकते हैं, फाइव ईयर का देख सकते हैं और मैक्सिमम भी आप इससे देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप चार्ट देख सकते हैं कि कितने दिन पहले किस शेयर का कितना प्राइस था, आज क्या प्राइस है। तो इस प्रकार से आप पीछे का प्राइस भी इस चार्ट के माध्यम से देख सकते हैं। तो हमें इस शेयर को बाई करना है तो आपको नीचे में जो बाई का ऑप्शन देखने को मिल रहा है ग्रीन कलर में, आपको यहाँ पे टैप करना है। जैसे ही हमने ग्रीन कलर पे जो बाई लिखा हुआ है यहाँ पे टैप किया, उसके बाद में सबसे ऊपर में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, फेडरल बैंक लिखा हुआ है और ये एनएसई का शेयर है, यानी आपको नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, दो स्टॉक एक्सचेंज है इंडिया में, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। तो हम एनएसई का share buy कर रहे हैं तो आपको जो भी इसका प्राइस अभी चल रहा है वो आपको यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं एट्टी फाइव पॉइंट नाइन जीरो इसका जो अमाउंट है वो फिलहाल में चल रहा है, लाइव चल रहा है। यदि आप इसको बाय करना है तो दूसरा ऑप्शन आपको नीचे में देखने को मिलेगा प्रोडक्ट का, जिसमें आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डिलीवरी का, और इस पर आप जैसे ही टैप करोगे डिलीवरी पे तो दूसरा ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा इंट्राडे का। इंट्राडे क्या होता है, डिलीवरी क्या होता है, हमने एक वीडियो के माध्यम से बताया, उस वीडियो का आपको लिंक आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को चेकआउट करके और आप इनके बारे में डिटेल्स में जान सकते हैं। तो इंट्राडे का मतलब वैसे तो जिस दिन आपने शेयर को खरीदा है उसी दिन आपको सेल करना होता है, और डिलीवरी का मतलब होता है जिस दिन हमने शेयर को खरीदा है उसके अलावा आप किसी भी दिन बेच सकते हैं। जैसे आप एक वन ईयर, टू ईयर, जितने भी आपकी मर्जी है उतना आपको रख सकते हैं। और डिलीवरी में उसी दिन आपको उस शेयर को सेल करना होता है। तो हम यहाँ पे जैसे डिलीवरी में हम बाय कर रहे हैं तो उसके बाद में आपको क्वांटिटी सेलेक्ट करनी है। जो क्वांटिटी का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे यहाँ पे आपको क्वांटिटी सेलेक्ट करनी है। उसके बाद में जो ऑर्डर टाइप लिखा हुआ है आपको यहाँ पे ऑर्डर टाइप में जो लिमिट लिखा हुआ है यहाँ पे आप जैसे टैप करोगे तो आपके सामने एक लिमिट आएगा और एक मार्केट आएगा। दो दो ऑप्शंस आपको और नीचे दिए गए हैं, स्टॉप लॉस मार्केट और स्टॉप लॉस लिमिट। तो इन ऑप्शंस के बारे में हम बाद में जानेंगे। अभी हम लिमिट और मार्केट प्राइस की बात करते हैं। लिमिट का मतलब होता है दोस्तों, हम जैसे किसी भी शेयर को बाय कर रहे हैं तो जैसे अभी इसका प्राइस चल रहा है 85.95 या फिर जो भी प्राइस चल रहा है उसमें से हम इसमें कोई भी लिमिट सेट करते हैं कि हम इस शेयर को 85.80 पे हम इसे बाय करेंगे, तो हम यहाँ पे लिमिट को सेलेक्ट करके और हम यहाँ पे लिमिट सेट कर देंगे। जैसे ही उस लिमिट पे ये शेयर हमारा आता है तो हमारा ऑटोमेटिकली बाय हो जाएगा। यदि हम यहाँ से मार्केट को चूज़ करते हैं, मार्केट प्राइस को, तो मार्केट प्राइस का मतलब होता है जो भी इस शेयर की जो प्राइस अभी चल रही है उसी प्राइस पे हमारा शेयर है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, यानी हमारा बाय हो जाएगा। तो हम यहाँ पे अभी मार्केट प्राइस पे इसको खरीद रहे हैं। उसके बाद में नीचे में आपको अप्लाई एडवांस सेटिंग का भी ऑप्शन दिया गया है, इसके बारे में हम आगे आने वाले वीडियोज़ में जानेंगे। तो अभी के लिए इतना ही। अब आपको नीचे में जो रिव्यू ऑर्डर का ऑप्शन दिया गया है ग्रीन कलर में, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही हम रिव्यू ऑर्डर के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे सबसे पहले क्वांटिटी सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद में आपको रिव्यू ऑर्डर के ऑप्शन पे टैप करना है। जैसे ही आप रिव्यू ऑर्डर के ऑप्शन पे टैप करते हो आपका ऑर्डर एक बार से आपको बता देगा कि आपने कितना क्वांटिटी किस प्राइस पे और आपको कौन सा आपका डिलीवरी है या फिर इंट्राडे है, जो भी आपका वैलिडिटी है वो आपको यहाँ पे शो कर देगा। उसके बाद में नीचे में जो बाई का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे टैप करना है। जैसे ही आप यहाँ पे बाई करते हो आपका ऑर्डर है वो सक्सेसफुली बाई हो जाएगा। उसके बाद में यदि आप अपना ऑर्डर देखना चाहते हो तो आपको यहाँ पे जो नीचे में पोर्टफोलियो का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। मैं आपको यहाँ पे पोर्टफोलियो का ऑप्शन दिखा रहा हूँ एरो के माध्यम से। आपको यहाँ पे पोर्टफोलियो के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप पोर्टफोलियो के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे जो पोजीशन का ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप पोजीशन के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपका जो भी शेयर आपने अभी खरीदा है वो आपको यहाँ पे पोजीशन में शो करेगा। आपने जो भी डिलीवरी में बाई किया कुछ टाइम बाद में ये शेयर आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे होल्डिंग में शो करेगा। जैसे ही आज का दिन चला जाएगा उसके बाद में ये शेयर आपका होल्डिंग में शो करेगा, यानी आपने इस शेयर को होल्ड करके रखा है। कुछ टाइम बाद इसे आप जितना भी रख, रखना चाहते हो उस टाइम बाद उसको सेल कर सकते हो। तो यदि आप इस प्रकार से आप किसी भी शेयर को है जो बाय कर सकते हो। उसके बाद में बात आती है दोस्तों, जब आप किसी भी शेयर को हमने बाय कर लिया उसके बाद में यदि आपको कभी भी उसको सेल करना हो तो आप कैसे करोगे। तो वापस से आपको नीचे में जो पोर्टफोलियो का ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। आपका जो भी शेयर होगा, जैसे आपका शेयर होल्डिंग में है तो होल्डिंग के ऑप्शन पे क्लिक करना है। हम जैसे हमारा अभी पोजीशन में है तो हम यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और जो भी आपका शेयर है इस पर आपको टैप करना है। जैसे ही हमने इस पर टैप किया उसके बाद में आपको जो एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है स्क्वायर ऑफ का, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यदि आप और share buy करना चाहते हो तो आपको एड मोर का ऑप्शन भी देखने को मिल जाता है, यहाँ से आप एड अधिक शेयर है वो बाय कर सकते हो। तो हम यहाँ पे इस शेयर को सेल करना चाहते हैं तो स्क्वायर ऑफ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही हमने स्क्वायर ऑफ के ऑप्शन पे क्लिक किया, आपको सबसे ऊपर में शो करेगा स्क्वायर ऑफ सेल ऑर्डर, यानी हम इस ऑर्डर को बेचना चाहते हैं। तो आपको बेचना है तो वही आपको डिलीवरी का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे नीचे में जो रिव्यू ऑर्डर का जो ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे क्लिक करना है। इसमें भी आपको यहाँ पे जो ऑर्डर टाइप में है ना, जो मार्केट और यहाँ पे जो लिमिट का ऑप्शन भी देखने को मिलता है, यहाँ पे आप कोई भी लिमिट सेट कर देते हैं कि हम इस लिमिट पे इस शेयर शेयर को बेचना चाहते हैं। तो यदि आप इस शेयर की जो कीमत है इसमें से आप किसी भी लिमिट को सेट कर देते हैं तो उस पर आपका शेयर है वो सेल हो जाएगा। ये लेकिन हम यहाँ पे मार्केट प्राइस को ही चूज करते हैं और उसके बाद में नीचे में जो रिव्यू ऑर्डर का ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे हम टैप करेंगे। उसके बाद में आपको ऑर्डर का रिव्यू आपके सामने आ जाएगा स्क्रीन पर। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका कितना क्वांटिटी है और ऑर्डर टाइप क्या है, पोजीशन क्या है और वैलिडिटी क्या है। उसके बाद में आपको सेल के ऑप्शन पे टैप करना है। जैसे ही आपने सेल के ऑप्शन पे टैप किया, आपका जो ऑर्डर है वो सक्सेसफुली सेल हो जाएगा और आपको कुछ ही टाइम बाद में आपके जो भी आपका वॉलेट है upstox का, उसमें आपका पैसा है वो और उनका जो पैसा है वो ऐड हो जाएगा। यदि आपने कोई भी शेयर डिलीवरी में बाय किया और उसको सेल किया तो आपको उसका 80% अमाउंट ही आपको इंस्टेंट मिलेगा और उसके बाद में आपको 20% अमाउंट है वो दो दिन के अंदर आपके upstox अकाउंट में आ जाएगा। तो इस प्रकार से आप है जो उसको विड्रॉ कर सकते हो वापस, और आपने जो भी शेयर सेल किया है उसका जो पैसा है वो आप अपने बैंक अकाउंट में एक से दो दिन में विड्रॉ कर सकते हो। सो, इस तरह आप upstox app के माध्यम से share buy कर सकते हैं और सेल कर सकते हैं और आप upstox एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।